कलर्स टीवी के कॉंटुवर्शिल शो में जह शुरुवात से ही रिष्टे बनते और बिगडते हुए दिखाई दे रहे हैं तो अब लगता है कि एक और रिष्टा तूटने की कागार पे आ गया है और अब जो दो दोस्त लड़ते हुए नजर आ रहे हैं वो और कोई नहीं बलकी विकास और अर्शी हैं यहाँ आपको बता दे कि शो में इन दोनों की काफी अच्छी बॉंडिंग चल रही है लेकिन अब लगता है कि इस बॉंडिंग में भी दरार आ गई है वहीं जहाँ बीते विकेंड के वार में इन दोनों की लड़ाई की शुरूआत हुई थी जिसके बाद विकास ने अर्शी को ही कहा था कि मैं तुम्हें नहीं चोड़ सकता उसी बात पर अर्शी ने भी रोते रोते ये कहा था कि मैं भी अब तुम से कभी नहीं लड़ूंगी लेकिन अब लगता है कि अर्शी अपनी ही बात से मुकर रही है यहां आपको बता दे कि अर्शी लग्ष्री बजे टास से ही विकास से लड़ती हुई दिखाई दे रही है और वो भी शिलपा के लिए जी हां जहां अर्शी शिरुवात से ही विकास से इस बात से नराज है कि वो हमेशा शिलपा की साइड लेते हैं तो एक बर फिर अर्शी विकास पर शिल्पा के लिए ही भड़क पड़ी यहां आपको बता दे कि बिग बॉस ने सबी घरवालों को टास में सबसे खराप रदर्शन वाले कंटेस्टिन का नाम लेने को कहा था जहां अर्शी ने नाम लिया पुनीश बंद की और शिल्पा का और शिल्पा का नाम लेते हुए अर्शी ने ये कहा कि शिल्पा ने अकाश की मूँ पर लस्ल लगाया था जिसकी वज़े से अकाश का पूरा मूँ सूझ गया था उसी बात को काटते हुए विकास ये कहते हैं कि शिल्पा को इस बात का पता नहीं था वो उनसे अंजाने में हुआ है और तब ही विकास की तरफ से शिल्पा का सपोर्ट सुनते ही अर्शी भड़क जाती है विकास पर जहां वीकेंड के वार में अर्शी विकास से ही कह चुकी है कि मैं तुमसे अब नहीं लड़ूँगी वहीं अर्शी एक बार फिर से ये बात दोहराती है और लड़ पड़ती हैं विकास से अब अर्शी का ये गेम प्लान तो किसी के समझ नहीं आ रहा और अब वो आगे क्या क